नमस्ते एवरीवन, मैं Bhuwi, मेरी knit and much more family और मेरे सारे व्यूवर्स का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Baby cardigan, Jacket या sweater बुनना सीखेंगे, वो भी Designer collar के साथ। आप देख रहे हैं मैंने इसकी कॉलर और नेक की बुनाई कर ली है। तो आज हम पार्ट वन सीखेंगे और उसमें कॉलर और नेक की बुनाई करना सीखेंगे और इस तरह की जो डिज़ाइन वाली जो एज है कैसे बुनते हैं हम आगे वीडियो में सीखेंगे। इसकी एज की बुनाई करने के बाद इसको हमने शेप देनी होती है, तो गोलाई में इसकी शेप कैसे आएगी हम आगे स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। और ये cardigan मैं तीन साल से बड़े और साढ़े चार साल तक के बच्चों के नाप की बना रही हूँ, तो उसी हिसाब से मैंने इसमें कॉलर में फंदे कास्ट ऑन किए हुए हैं। फ्रेंड्स, मैं इस cardigan या जैकेट की बुनाई के लिए वर्धमान की ही वूल यूज़ कर रही हूँ, जो कि थ्री प्लाई वूल है और ये ब्लू बेल नाम से आती है। ब्लू एंड ग्रीन दोनों सेम वूल है और इसमें आप देख सकते हैं ये ब्लू बेल नाम से आती है और ये हंड्रेड ग्राम की एक बॉल है और इसमें सारे डिटेल्स दिए हुए हैं। और ये थ्री प्लाई वूल है और ज़्यादा पतली भी नहीं है, तो इसको बुनने के लिए आप आठ या नौ नंबर की निडल यूज़ कर सकती हैं। इसमें भी दिया होता है, आप इनमें से कोई भी निडल यूज़ कर सकती हैं। मैंने ग्रीन कलर से पहले ही कॉलर और नेक की बुनाई कर ली है, तो आज हम ब्लू कलर से कॉलर और नेक की बुनाई सीखेंगे। और दोनों कलर की कार्डिगन्स मैं सेम नाप की बुन रही हूँ। इसको बुनने के लिए मैं नाइन नंबर की सर्कुलर निडल यूज़ कर रही हूँ और फंदे कास्ट ऑन करने के लिए आठ नंबर की मैं यूज़ करूँगी। इसके अलावा हमें मार्कर, क्रोशिया, कैंची, सुई और मेजरमेंट टेप की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए इसको बुनना स्टार्ट करते हैं और इसके लिए हम फंदे कास्ट ऑन करेंगे। अब इसके कॉलर की बुनाई हम इसके डबल डिज़ाइनर एज से करेंगे, तो इसके लिए हम फंदे कास्ट ऑन करेंगे। फंदे कास्ट ऑन करने के लिए मैं आठ नंबर की सर्कुलर निडल यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये डबल डिज़ाइनर एज है तो हमें जो अभी फंदे हैं उसको लूज रखना है, क्योंकि उसी में से हमने बाद में फंदे उठाने हैं। तो अभी मैं आठ नंबर की सर्कुलर निडल में फंदे कास्ट ऑन कर रही हूँ। और यदि आप फंदे कास्ट ऑन करने के लिए सेम निडल यूज़ कर रहे हैं तो आपको थोड़े लूज फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। एक नॉट लगाने के बाद मैंने एक फंदा कास्ट ऑन कर लिया है। अब आगे हमें एक सौ चार फंदे कास्ट ऑन करने हैं, तो टोटल एक सौ छः हो जाएंगे।
हमने 106 फंदे कास्ट ऑन कर लिए हैं। अब आगे हमें इसके एज की बुनाई करनी है। अभी हमने फंदे आठ नंबर की निडल में कास्ट ऑन किए हैं, तो यहाँ से हम निडल अब चेंज करेंगे। अब यहाँ से हम नौ नंबर की निडल से बुनना शुरू करेंगे। अब यहाँ से हम नौ नंबर की निडल यूज़ कर रहे हैं और ये रो वन है और याद रखिएगा रॉन्ग साइड है और इस रो की हम पर्ल बुनाई करेंगे। This is wrong side row number one, we purl all the stitches. हमने रो वन की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो सेकंड है। सेकंड रो में हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर यार्न पीछे लेकर बाकी बचे फंदों को हम सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। Now this is right side row number two, we'll slip first stitch, yarn over back, then knit all the stitches till end. Second row की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हम रो थर्ड की बुनाई करेंगे। अब ये रो थर्ड है और रॉन्ग साइड है। अब इस रो में हम जो फर्स्ट वाला फंदा है उसको ऐसे स्लिप करेंगे, फिर यार्न आगे लाकर बचे फंदों को हम पर्ल बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। Wrong side row number three, slip first stitch, yarn over front, purl all the stitches till end. हमने रॉन्ग साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये राइट साइड है। अब राइट साइड में हम यहाँ पे जालियाँ बुनेंगे। ऐसी हमें डिज़ाइनर एज बुननी है, जो कि ये डबल डिज़ाइनर एज है। तो ऐसी डिज़ाइन के लिए हमें जालियाँ निकालनी होगी। अब अब ये फोर्थ रो है तो इसमें हम जालियाँ बुनेंगे। तो इसमें जो पहला फंदा है उसको हम स्लिप करेंगे, फिर इसमें यार्न हम आगे ही रखेंगे, यार्न आगे रखेंगे, फिर आगे के जो दो फंदे हैं उन्हें हमें साथ बुनना है। तो इन दोनों फंदों को हमें सीधा बुनना है, मीन्स सीधी बुनाई करनी है। तो आगे से हमने ऐसे बुना तो यहाँ पे एक जाली बन गई है। अब ऐसी हमें यार्न फिर से आगे लाना है, फिर दो फंदों को हमें फिर से सीधा बुनना है।
फिर से हमें यार्न आगे लाना है, वैसे ही हमें दो फंदों को साथ में सीधा बुनना है। अब इसी को हमें रिपीट करना है और रो एंड तक ऐसे ही बुनते जाना है और जालियाँ निकालते जाना है। This is right side, row number 4, we slip first stitch, yarn over front, then we'll knit two stitches together, then yarn over and knit two stitches together again, and repeat this until one stitch remain, then knit last stitch. Fourth row की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो फिफ्थ है, तो फिफ्थ रो में हमें पहला फंदा जो है उसको स्लिप करना है, बाकी फंदों को हमें पर्ल बुन कर ये रो कंप्लीट करनी है। Now this is wrong side, row number 5, we slip first stitch, yarn over front, then purl all the stitches till end. हमने फिफ्थ रो की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें आगे सिक्स्थ रो की बुनाई करनी है, क्योंकि ये डबल डिज़ाइनर एज है तो इसको हमने ऐसे डबल करना है, तो आगे हमें बुनाई अभी करनी होगी। अब सिक्स्थ रो में भी हमें पहला फंदा स्लिप करना है, बाकी बचे फंदों की सीधी बुनाई करके ये रो कंप्लीट करनी है। This is right side, row number 6, slip first stitch, yarn over back, then knit all the stitches till end. हमने सिक्स रो की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये सेवेंथ रो है, तो सेवेंथ रो में हमने पहला फंदा स्लिप करना है, बाकी बचे फंदों को पर्ल बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। Wrong side, row number 7, slip first stitch, yarn over front, then purl all the stitches till end. हमने सेवेंथ रो की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब इसको हमने डबल करना है। अब यहाँ पे हमने डबल डिज़ाइनर एज की बुनाई करनी है, तो जो ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है जहाँ पे हमने यहाँ फंदे कास्ट ऑन किए थे, वहाँ से एक फंदा और इस साइड से एक फंदा उठाकर हमें ऐसे एज की बुनाई करनी है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट से फंदे उठाते जाने, तो इसीलिए फंदे हमने दूसरी नीडल में कास्ट ऑन किए थे ताकि फंदे उठाने में आसानी हो। तो फंदे उठाने के लिए मैं दोनों साइड से ये ओपन नीडल ले रही हूँ। तो जहाँ जैसे हमने फंदे कास्ट ऑन किए थे, इन फंदों को एक एक करके हमने उठाना है।
तो टोटल 106 फंदे होने चाहिए। मैं यहाँ पे हाफ हाफ करके फंदे उठाकर बुनूंगी। Now we pick up 106 stitches from starting point to make double designer edge. अभी मैंने इतने ही फंदे उठाए हैं, बाद में बाकी फंदे हम उठाकर उनकी भी बुनाई करेंगे। आप चाहें तो सारे फंदों को एक साथ भी उठा सकती हैं। अब यहाँ पे इसको हमें दोनों साइड के फंदों को ऐसे मिलाना है। याद रखिएगा दोनों साइड 106 106 फंदे होने चाहिए। अब यहाँ पे हम इस साइड से एक फंदा और दूसरी साइड से एक फंदा उठाकर दोनों को साथ में बुनेंगे। इन दोनों की हमने ऐसे सीधी बुनाई करनी है। अब यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा हो गया। ऐसे करके इस साइड से एक फंदा और दूसरी साइड से हम एक फंदा उठाकर दोनों को साथ में बुनेंगे। तो इसी तरह से हमें आगे बुनते जाना है और दो फंदों का एक फंदा करते जाना है। हमारे पास बाद में टोटल 106 फंदे होने चाहिए। This is row number 8 and right side. Now we make double designer borders. So I have already picked up some stitches from starting point and pick up one one stitch from both side and knit these two stitches together and repeat this till end. अभी हम राइट साइड की बुनाई कर रहे हैं और ये रॉन्ग साइड है। अब ये रॉन्ग साइड है तो यहाँ पे राइट साइड में हम यहाँ मार्कर लगा देंगे ताकि हमको बाद में याद रहे कि ये राइट साइड है। मार्कर हमने लगा लिया है। अब आगे हम उसी को रिपीट करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करते जाएंगे और ये रो एंड करेंगे। हमने यहाँ तक बुनाई कर ली है, अभी फंदे बाकी है, अभी आगे हमें बुनना है। पहले तो हमने निडल से यहाँ पे फंदे उठाए थे। अब ये दूसरा मेथड है जिससे आप आसानी से फंदे उठाकर ऊपर वाले फंदे के साथ मिलाकर बुन सकते हैं। यहाँ से हमने स्टार्टिंग पॉइंट से एक फंदा उठाया, फिर ऊपर वाले फंदे के साथ मिलाकर हमको दो फंदों का एक फंदा करना है। ऐसे ही करके हमें जस्ट नीचे से एक फंदा उठाकर दोनों को साथ में मिलाकर बुनते जाना है। आपकी चॉइस है, आपको जो भी मेथड कंफर्टेबल लगता है उस मेथड से फंदे उठाकर बुन सकते हैं।
अब इसी रो के एंड होने के साथ साथ डबल डिज़ाइनर एज की बुनाई यहाँ कंप्लीट होती है। I hope आपको ये बहुत इजी लगा होगा। एज की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है और जहाँ पे ये मार्कर लगा है ये राइट साइड है। मैं मार्कर को थोड़ा आगे शिफ्ट कर देती हूँ ताकि बुनने में बाद में कंफर्टेबल हो। हमने डबल डिज़ाइनर एज की बुनाई कर ली है और एट्थ रो तक हमने बुन लिया था। अब आगे हमें बुनाई करनी है, तो ये रो नाइन है। तो रो नाइन में हमने जो पहला फंदा है उसको स्लिप करना है, फिर ये यार्न पीछे साइड लेना है हमको, फिर बाकी बचे फंदों को हमने सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। This is wrong side, row number nine, slip first stitch, yarn over back, then knit all the stitches till end. हमने नाइन्थ रो रॉन्ग साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। ये रॉन्ग साइड था, अब हम राइट साइड में आ गए हैं। अब यहाँ तक तो हमने बुन लिया है, इसकी एज बुनना बहुत ही आसान था। अब हमें आगे इसको शेप देना है, तो इसकी जो आगे की बुनाई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तो हमने सिर्फ एज की बुनाई की, अब आगे हमें कॉलर को शेप देना है। फ्रेंड्स, इसके आगे की जो वीडियो है आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इसकी शेप कैसे लानी है वो बताऊंगी। आप वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, क्योंकि आपने इसको स्किप किया तो आगे आपका एक भी रो इसमें छूट गया तो इसकी शेप गड़बड़ हो सकती है। Now we learn how to shape the collar. So we divided into three parts. We have 106 stitches. So we divided into 14 plus 78 plus 14. अब यहाँ टोटल 106 फंदे हैं, हमने तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड करना है। इस साइड यहाँ पे 14 फंदे, फिर मार्कर लगाया है, फिर यहाँ पे अठहत्तर फंदे हैं। फिर से यहाँ मार्कर लगाकर इस साइड चौदह फंदे हमने डिवाइड किए हैं, तो टोटल एक सौ छः फंदों को हमने ऐसे डिवाइड कर लिया है। अब फंदे डिवाइड करने के बाद यहाँ से हम बुनना स्टार्ट करेंगे और इसको हम रो वन काउंट करेंगे। Now we shape the collar from here, so we count it row one. अब हमें रो वन की बुनाई करनी है, तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, आगे के ग्यारह फंदों की हम सीधी बुनाई करेंगे। ग्यारह फंदों की हमने सीधी बुनाई कर ली है और यहाँ मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बच गए हैं। तो अब इन दो फंदों को हमें एक साथ बुनना है और मार्कर पॉइंट के दूसरी साइड के दो फंदों को भी साथ में बुनना है। तो इस साइड के जो दो फंदे हैं उसको हम साथ में बुनेंगे, एक साथ हमने इसकी सीधी बुनाई करनी है। अब इस साइड हमने दो फंदों का एक फंदा कर लिया और यहाँ पे हम मार्कर लगा देंगे। फिर मार्कर के दूसरी साइड के दो फंदों का भी हम एक फंदा करेंगे। तो यहाँ पे एक एक फंदा घट गया, इस साइड से एक फंदा घटा और इस साइड से एक फंदा घट गया। अब इसके आगे हमें सीधी बुनाई करते जाना है मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक। This is row one, right side we slip first stitch, then knit eleven stitches, then knit two stitches together before the marker point. After that knit two stitches together again after marker point. So till now we decrease two stitches. Friends, now continue and knit until two stitches left before the marker point, and then knit two stitches together before the marker point, and then knit two stitches again after the marker point. After that knit two stitches. Left ten stitches other side and turn back. हमने यहाँ तक बुनाई कर ली है और यहाँ दो फंदे बच गए इस साइड। अब इसी तरह से जैसे हमने इस साइड दो फंदे डिक्रीज किए थे वैसे ही यहाँ भी करना है। तो यहाँ पहले हम इस साइड दो फंदों का एक फंदा करेंगे, फिर उसके बाद मार्कर लगाएंगे, फिर दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। अब यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस और बारह फंदे हैं। हमने यहाँ पे एक फंदा डिक्रीज कर लिया है। अब इसके आगे हमें एक फंदे की सीधी बुनाई करनी है। इसके बाद याद रखिएगा एक फंदा हमें सीधा बुनना है।
एक फंदा हमने बुना, फिर उसके बाद का जो फंदा है उसको भी हमने सीधा बुनना है। अब बच गए यहाँ पे दस फंदे। अब यहाँ दस फंदे बच गए हैं। अब इसके आगे हमने बुनाई नहीं करनी है। अब यहाँ से आपको ध्यान देना है, यहीं से मेन पार्ट स्टार्ट होता है। तो हम कॉलर को शेप देंगे तो उसके लिए हमें बैक आना है, आगे बुनाई नहीं करनी है। जो दस फंदे बचे हैं उसको वैसे ही रहने देना है। इस साइड से हम यहाँ पे बैक आ जाएंगे। अब यहाँ बैक आकर यहाँ से रो सेकंड स्टार्ट होगा। तो इसमें जो पहला फंदा है उसको हमने ऐसे पहले स्लिप करना है, फिर ऐसे पुल करके इसको पीछे साइड ले जाना है। इसको खींचकर हमें पीछे साइड ले जाना है, उससे कॉलर की ऐसी शेप आएगी। ये याद रखिएगा, हमको ये हर बार करना है। इसको हमें पहले ऐसे स्लिप करना है, फिर ऐसे बैक साइड पुल करना है। और याद रखिएगा ये रॉन्ग साइड है। पहले फंदे को हमने पुल किया ऐसे, फिर आगे के जो मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे हैं उनको हमें सीधा ही बुनना है। ऐसे खींचकर हमको आगे के दो फंदों को सीधा बुनना है। मार्कर लगाने के बाद हमें सीधी बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के मार्कर पॉइंट तक। Now back, this is wrong side and row number two. We slip first stitch, then pull back same stitch to shape the collar. After that knit two stitches and then continue and knit till before the marker point and knit three stitches after the marker point. हमने यहाँ तक बुनाई कर ली है और मार्कर पॉइंट से पहले ये दो फंदे हैं, इनको भी हमने सीधा बुनना है। फिर यहाँ पे मार्कर लगा लेंगे, फिर आगे के दो फंदों की भी हमें सीधी बुनाई करनी है। अब यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस और ग्यारह फंदे, तो यहाँ भी हमें इस साइड से एक फंदा सीधा बुनना है। तो इस साइड भी अब दस फंदे बच गए हैं। फिर उसके बाद हमें फिर से बैक आना है, फिर से हमें बैक आना है और हम राइट साइड में आ गए हैं। अब ये रो थ्री है तो हमें इसको भी रो वन की तरह ही बुनना है। इसमें पहला फंदा हम स्लिप करके उसे बैक साइड पुल करके फिर मार्कर पॉइंट से पहले के जो दो फंदे हैं उन्हें साथ में बुनेंगे। याद रखिएगा हमें राइट साइड में ही फंदे दोनों साइड से घटाने हैं। अब यहाँ राइट साइड में हमने दो फंदों का इस साइड एक फंदा कर लिया है। ये हमें राइट साइड में करना है, रॉन्ग साइड में नहीं। अब मार्कर पॉइंट के बाद भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। अब यहाँ मार्कर लगाने के बाद दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है।
फिर दो फंदों का एक फंदा करने के बाद आगे मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक हमें सीधी बुनाई करते जाना है। Turn back, this is right side, row 3. We slip first stitch, then pull back same stitch, then knit two stitches together before the marker point. After that knit two stitches together after the marker point and knit two stitches other side, only 9 stitches left. हमने मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक बुनाई कर ली है। अब हमें यहाँ की तरह ही इधर भी दो फंदों का एक फंदा करना है। मार्कर पॉइंट से पहले हमने दो फंदों का एक फंदा किया, अब दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। अब हमने दोनों साइड एक एक फंदा कटा लिया है। अब ये वो फंदा है जिसको हमने रॉन्ग साइड से पुल बैक किया था। ये यहाँ पे दो फंदों जैसा लग रहा है पर एक ही फंदा है, उसको हम आगे से ऐसे बुनेंगे। अब ये जब हमने पुल बैक किया था दो फंदे जैसा हुआ था, इसको हमने ऐसे साथ में सीधी साइड से बुनना है। ऐसे बुनने से इस कॉलर में ऐसी शेप आती है। अब आगे हमें एक फंदा सीधा बुनना है। अब यहाँ पे दो, चार, छः, आठ और दस फंदे हैं अभी, तो यहाँ से हम एक फंदा बुनेंगे तो उस साइड नौ फंदे बच गए। अब फिर से हम बैक आएंगे, फिर ये रॉन्ग साइड है तो रो फोर्थ है और इसकी बुनाई वैसे ही करेंगे जैसे हमने रो सेकंड की की थी। तो इसमें जो पहला फंदा उसको स्लिप करके हमने पुल बैक करना है, फिर आगे के दो फंदों को हमने सीधा बुनना है जो कि मार्कर पॉइंट से पहले है। फिर उसके बाद के फंदों को हमने सीधा बुनते जाना है दूसरी साइड के मार्कर पॉइंट तक। Now this is wrong side, row number 4, repeat row number 2 and complete this row. इसको हमने सेकंड रो की तरह ही बुनना है, तो मार्कर पॉइंट के बाद हमें एक फंदा सीधा बुनना है और जो पुल बैक किया था उस फंदे को भी हमने सीधा ही बुनना है। अभी हम रॉन्ग साइड की बुनाई कर रहे हैं, तो दूसरी साइड यहाँ पे दो, चार, छः, आठ और दस फंदे बचे हैं। इस साइड जैसे हमने दस फंदों से नौ फंदा किया था, वैसे इस साइड हमने एक फंदा इस साइड लेना है, तो यहाँ नौ फंदे बच गए। रॉन्ग साइड की बुनाई करने के बाद हमें फिर से बैक आना है। अब ये राइट साइड है और रो नंबर फाइव है, इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करके।
इसको पुल करके ऐसे बैक साइड ले जाना है और थोड़ा टाइट इसको रखना है हमें ताकि कॉलर की शेप अच्छे से आ जाए। फिर ये राइट साइड है तो हमें इस साइड फंदे घटाने, तो यहाँ पे दो फंदों का हम एक फंदा करेंगे मार्कर पॉइंट से पहले। अब यहाँ मार्कर पॉइंट से पहले हमने दो फंदों का एक फंदा किया। अब मार्कर पॉइंट के बाद भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। फिर यहाँ पे दोनों साइड एक एक फंदा घटाने के बाद हमें अब दूसरी साइड मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक हमें बुनते जाना है, मीन्स सीधी बुनाई करते जाना है। Now this is right side row five, repeat row third and complete this row. हमने मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक बुनाई कर ली है। अब यहाँ पे हमने दो फंदों का एक फंदा करना है, फिर मार्कर लगाना है। अब यहाँ पे दो फंदों का हमने एक फंदा किया, फिर दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। फिर यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करने के बाद फिर जो फंदा हमने पुल बैक किया था उसको हमने सीधा बुनना है। अब यहाँ पे एक फंदा बुनने के बाद इस साइड दो, चार, छः, आठ और नौ फंदे बचे हुए हैं, तो इसमें से हमने एक फंदा बुनना है, तो इस साइड आठ फंदे बच गए। रो फिफ्थ की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम बैक आ गए हैं। अब ये रो सिक्स्थ है, तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करके पुल करना है, फिर उसके बाद आगे दो फंदों की हमने सीधी बुनाई करनी है, फिर मार्कर लगाना है, फिर आगे हमें सीधी बुनाई करते जाना है दूसरी साइड के मार्कर पॉइंट तक। Now this is wrong side and row number six, repeat row number four and complete this row. अब मार्कर पॉइंट तक बुनने के बाद हम यहाँ मार्कर लगा लेंगे, फिर दूसरी साइड भी हमें सीधी बुनाई करनी है। एक फंदा हमने सीधा बुना, उसके बाद जो पुल बैक किया था उस फंदे को भी हमने सीधा बुनना है। अब बचे इस रॉन्ग साइड के नौ फंदे। अब इन नौ फंदों में से हमने यहाँ की तरह एक फंदा इस साइड लेना है। अब दूसरी साइड भी आठ फंदे बच गए हैं और रो सिक्स कंप्लीट होता है। अब हम बैक आएंगे, फिर रो सेवन की बुनाई करेंगे। तो उसमें हमने पहला फंदा स्लिप करके उसे बैक साइड ऐसे लेना है, फिर राइट साइड में हमें मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदों का एक फंदा करना है। इसको थोड़ा सा आप टाइट खींच के आगे के दो फंदों को एक फंदा करें, फिर मार्कर लगाकर दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है।
अब यहाँ हमने दो फंदों का एक फंदा कर लिया है। आगे अब मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक हमें सीधी बुनाई करते जाना है। This is right side row number seven, repeat row five and complete this row. अब यहाँ दो फंदे बचने तक हमने बुनाई कर ली है। अब इन दो फंदों का हमने एक फंदा करना है। फिर यहाँ पे हम मार्कर लगाएंगे, फिर आगे के दो फंदों का भी हमने एक फंदा करना है। उसके बाद जो हमने पुल बैक किया था उस फंदे की हमने सीधी बुनाई करनी है। अब यहाँ तक बुन लेने के बाद यहाँ दो, चार, छः और आठ फंदे बच गए हैं। अब यहाँ तक बुन लेने के बाद दूसरी साइड के आठ फंदों में से हमें एक फंदा इस साइड लेना है। फिर हम आगे रॉन्ग साइड की बुनाई करेंगे। ऐसे ही करके आगे हमें फंदे घटाते जाने हैं दोनों साइड से। तब तक हमको कॉलर को शेप देते जाना है और दोनों साइड से फंदे घटाते जाने हैं जब तक कि सेवेंटी फंदे टोटल बच नहीं जाते। Now will complete row number seven and row number eight and then repeat last two rows until seventy stitches remain. मैंने कॉलर की बुनाई इतनी कर ली है और हमने रॉन्ग साइड की बुनाई करके बैक आकर यहाँ राइट साइड में इस साइड एक एक फंदा घटा लिया है और यहाँ पे अब पांच फंदे बच गए हैं और ये तीन, चार और पाँच, यहाँ पे पांच फंदे बच गए हैं। अब यहाँ तक मैंने बुन लिया है। आगे मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदा बचने तक हमें बुनते जाना है। इस साइड अभी छः फंदे हैं तो हमें पाँच फंदा करना है। तो यहाँ भी हमने मार्कर पॉइंट से पहले दो फंदे बचने तक बुनते जाना है। तो यहाँ दो फंदे बच गए हैं, इन दो फंदों का हम एक फंदा करेंगे। फिर यहाँ पे मार्कर लगाकर दूसरी साइड भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। तो यहाँ भी हम दो फंदों का एक फंदा कर लेंगे। फिर उसके बाद आगे का जो पुल किया था उस फंदे की बुनाई करेंगे। फिर बचे तीन फंदे। अब इन तीन फंदों को यहाँ से हमें अब बैक नहीं जाना है, तीन फंदों की सीधी बुनाई करनी है। तो यहाँ हो गए लास्ट में पांच फंदे। अब एक साइड पांच फंदे, बीच में साठ फंदे और एक साइड पांच फंदे मिलाकर टोटल सेवेंटी फंदे हो गए। अब इसी के साथ कॉलर की बुनाई कंप्लीट होती है। अब यहाँ पे मैंने जो ये मार्कर लगाया है उसको शिफ्ट करके मैं इसको यहाँ लगा देती हूँ। कॉलर की तो बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब आगे हमें नेक की बुनाई करनी है। यहाँ सेवेंटी फंदे बच गए हैं। अब हमें यहाँ आगे नेक बुनना है। तो नेक की बुनाई के लिए हमें फंदे यहाँ बढ़ाने होंगे दोनों साइड से। तो अब यहाँ से हमारी नेक की बुनाई शुरू होगी। तो अब नेक की बुनाई कैसे करनी है आगे हम सीखेंगे। अब कॉलर की बुनाई में कितने पर्ल रोज हैं वो मैं आपको गिनकर बताती हूँ।
तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। तो कॉलर में हमने एक साइड नाइन पर्लोस की बुनाई की है। कॉलर की तो बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें नेक पार्ट की बुनाई करनी है। यहीं से हम नेक पार्ट की बुनाई करेंगे। तो आगे हमें नेक पार्ट के लिए फंदे बढ़ाने होंगे। तो हमें यहाँ पे आगे अब फंदे बढ़ाने हैं। तो हम क्रोशिया से ही फंदे बढ़ाएंगे। ये राइट साइड का एंड है और राइट साइड के एंड से हमें पहले दो फंदे उठाने हैं। हमने इस साइड दो फंदे बढ़ा लिए हैं। अब आगे हमें और फंदे बढ़ाने हैं क्योंकि हमें नेक पार्ट के लिए और फंदे चाहिए। जो हमने लास्ट वाला फंदा बुना है उसी के जस्ट नीचे से हमें फंदा उठाना है। क्रोशिया से जैसे मैं फंदे उठा रही हूँ वैसे ही आप देखकर फंदे उठाइएगा। अब यहाँ एक बार हमने बुनाई की, फिर एक फंदा हमने कास्ट ऑन किया, फिर से हम क्रोशिया से बुनाई करेंगे, फिर से एक फंदा कास्ट ऑन करेंगे। तो दो फंदे हमने कास्ट ऑन कर लिए। अब ये तीसरा है और ये चौथा और ये पांचवा और ये छठा और ये सातवां, और इसको मिलाकर आठ फंदे हो गए। तो यहाँ पे आठ फंदे हमने और बढ़ाए तो दस फंदे हमने इस साइड बढ़ा लिए हैं। अब पहले सेवेंटी फंदे थे, दस फंदे और जुड़ गए तो यहाँ पे एट्टी फंदे हो गए हैं, अस्सी फंदे अभी तक हो गए हैं। अभी हमें दूसरे साइड भी ऐसे ही फंदे बढ़ाने हैं। तो टोटल हमें दस फंदे दूसरे साइड बढ़ाने हैं। अभी हम इस साइड से बुनते जाएंगे और दूसरी साइड भी बढ़ाएंगे फंदे। तो हमें रो एंड तक सीधी ही बुनाई करते जाना है। अब हमने यहाँ तक बुनाई कर ली है। अब हम यहाँ से मार्कर हटा सकते हैं। अब इस मार्कर को हम हटा देंगे और आगे बुनाई कंटिन्यू करेंगे। रो एंड तक हमें ऐसे ही बुनते जाना है।
रो एंड तक हमने बुनाई कर ली है। अब आगे हमें फंदे बढ़ाने हैं। जैसे हमने पहले फंदे बढ़ाए थे इस साइड, वैसे ही हमें यहाँ भी दस फंदे बढ़ाने हैं। पहले हमें दो फंदे उठाने हैं, फिर उसके बाद दस फंदे हम कास्ट ऑन करेंगे। पहले यहाँ से हम दो फंदे पहले की तरह उठाएंगे। दो फंदे यहाँ से हमने उठा लिए हैं। अब आगे हमें आठ फंदे कास्ट ऑन करने हैं। तो हम क्रोशिया से वैसे ही फंदे कास्ट ऑन करेंगे जैसे हमने दूसरी साइड किया था। तो इस साइड भी हमने दस फंदे बढ़ा लिए हैं। तो टोटल अब नाइन्टी फंदे हो गए हैं। दस फंदे पहले हमने बढ़ाए, बीच में सेवेंटी फंदे और इस साइड दस फंदे, तो टोटल नब्बे फंदे हो गए। अब आगे हम नेक की बुनाई करेंगे। इसको हम रो वन काउंट करेंगे और इसकी पूरी सीधी ही बुनाई करेंगे। और याद रखिएगा ये रॉन्ग साइड है। फर्स्ट रो की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें सेकंड रो की बुनाई करनी है। अब नेक पार्ट है, हमको इसमें पर्ल ही बुनना है। तो इस रो में हम फर्स्ट वाला फंदा स्लिप करेंगे, बाकी बचे फंदों को सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो थर्ड है। रो थर्ड को भी हमने लास्ट रो की तरह ही बुनना है। इसमें पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, बाकी बचे फंदों को हम सीधा ही बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। हमने थर्ड रो की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये फोर्थ रो है। अब फोर्थ रो में हमें दूसरी साइड बटन होल की भी बुनाई करनी है। तो दूसरी साइड के पांच फंदे बचने तक हमें सीधी बुनाई करते जाना है। अब यहाँ तक बुनाई करने के बाद इस साइड पांच फंदे बच गए और इस साइड हमें बटन होल बनाना है। तो आगे के जो दो फंदे हैं इनको हमें सीधा बुनना है। दो फंदों का हमने यहाँ एक फंदा करना है। फिर बचे तीन फंदों को सीधा बुनकर हमें ये रो कंप्लीट करनी है।
फोर्थ रो की भी बुनाई कंप्लीट हो गई है। अब ये फिफ्थ रो है, तो फिफ्थ रो में हमने पहला जो फंदा है उसको स्लिप करना है, फिर आगे के तीन फंदों की हमने सीधी बुनाई करनी है। तो यहाँ पे चार फंदे हो गए। राइट साइड में हमने यहाँ एक फंदा घटाया था, ये रॉन्ग साइड बुन रहे, याद रखिएगा। इसमें हमने यहाँ एक फंदा बढ़ाना है और यहाँ एक जाली बन गई जिससे बटन होल बनेगा। फिर आगे हमें सीधी बुनाई करके ये रो कंप्लीट करनी है। हमने फिफ्थ रो की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है और बटन होल भी बना लिया है। अब ये सिक्स्थ रो है, इसमें पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, बाकी बचे फंदों को सीधा ही बुनकर ये रो भी कंप्लीट करेंगे। सिक्स रो तक हमने बुनाई कर ली है। अभी आगे हमें बुनना है, उससे पहले हम इसकी एक बार शेप देख लेते हैं किस तरह की शेप आई है। ये कॉलर का पार्ट है, इसको ऐसे रखना है। अब ये नेक वाला पार्ट है, कॉलर का तो ये राइट पार्ट है, लेकिन ये नेक पार्ट का रॉन्ग साइड है। ये रॉन्ग साइड है, हम इसको ऐसे पलटेंगे तो ये इसका राइट साइड है। तो कॉलर का ये राइट साइड है और यहाँ नेक पार्ट का राइट साइड ये है। तो यहाँ पे हम मार्कर लगा लेंगे ताकि हमको याद रहे कि ये राइट साइड है। हमने राइट साइड में मार्कर लगा लिया है। अब हमें आगे बुनाई करनी है। तो अब हम सेवेंथ रो की बुनाई करेंगे। सिक्स रो तक हमने बुन लिया था, अब ये सेवेंथ रो है और रॉन्ग साइड है। अब इस रो में भी हमने फर्स्ट वाला फंदा स्लिप करना है, बाकी बचे फंदों को सीधा बुनकर ये रो एंड करनी है। हमने सेवेंथ रो भी कंप्लीट कर लिया है। अब हमें एट्थ रो की बुनाई करनी है। इसमें भी हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, बाकी बचे फंदों को सीधा ही बुनकर ये रो भी कंप्लीट करेंगे। एट्थ रो की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब इसी रो को हमने रिपीट करके तीन और रोज़ हमने बुनने हैं।
अब ये नेक पार्ट की बुनाई है तो आप इसको जितना चौड़ा बुनना चाहती हैं अपने हिसाब से इसको बुन सकते हैं। मैंने नेक पार्ट की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हैं दोनों बिल्कुल सेम नाप की बनी है। अब नेक पार्ट की तो हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है, अब इसके आगे की बुनाई कैसे करनी है हम नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। यहाँ तक आपको वीडियो कैसा लगा और ये कॉलर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि औरों के लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहे। और यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे पार्ट टू के साथ। आप सभी हमेशा स्वस्थ और सुखी रहें, इसी विश के साथ आज की वीडियो में यहीं पर एंड करूंगी। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।